Hello friend, welcome back to study wire YouTube channel. और इस लेक्चर में हम गणित का शिक्षण शास्त्र का लेक्चर नंबर फोर डिस्कस कर रहे हैं। अभी तक हम टोटल तीन लेक्चर डिस्कस कर चुके हैं और हर लेक्चर में हमने ट्वेंटी क्वेश्चन लिए हैं, मतलब अभी तक हम टोटल साठ क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, सिक्सटी, और अब यहाँ हम सिक्सटी वन से एटी तक डिस्कस करेंगे। और ये जो लेक्चर होगा हर एक टीईटी के लिए होगा जो भी हिंदी भाषी क्षेत्र में होता है, जैसे MPTET, CTET, REET, Chhattisgarh TET, UP, Bihar, Haryana, मतलब जितने भी हिंदी भाषी क्षेत्र है और जिनमें टेट का एग्जाम होता है वहाँ आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। मतलब जो शिक्षण शास्त्र होता है वो सेम ही होता है, मतलब आप इसे यूज़ करेंगे ज़्यादा बेटर होगा और कहीं ना कहीं आप एक एग्ज़ाम में अच्छा स्कोर कर पाएंगे। आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा कि मूल्यांकन के अंतर्गत किसे परीक्षा की उत्तर पुस्तिका का, यहाँ पर आ जाएगा विभिन्न, ठीक है, विभिन्न शिक्षकों द्वारा जांच करने पर उसके प्राप्त अंकों में कोई अंतर नहीं आता है तो यह विशेषता कहलाती है, ठीक है। मतलब देखो हमने क्या हुआ कि मान लो ये पहला टीचर है, इनने किसी कॉपी का मूल्यांकन करा और मान लो थर्टी मार्क्स दिए, फिर अदर दूसरे टीचर के पास जाती है, उनने भी उसी कॉपी को चेक किया और फिर से थर्टी मार्क्स दिए, तो यह विशेषता क्या कहलाती है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा वस्तुनिष्ठता, सेकंड आ जाएगा विश्वसनीयता, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा वैधता और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा विश्वसनीयता। मतलब जो पहले बच्चे ने टोटल थर्टी मार्क्स प्राप्त किए थे होंगे तो पहले टीचर ने उसे चेक किया और दूसरे ने भी उसे चेक किया, मतलब उस स्टूडेंट ने जो अपनी विश्वसनीयता या भरोसे के साथ क्वेश्चन आंसरिंग सॉल्व करी थी तो वो दोनों टीचरों के अनुसार सेम आ रही है, ठीक है। तो ये किसका बोध कराती है, तो विश्वसनीयता का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू होगा कि आप वृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए किस शिक्षण विधि को प्रयोग में लाएंगे, ठीक है। वृत्त की परिधि ज्ञात करना है, ठीक है, ये वृत्त है और इसकी परिधि होती कितनी, टू पाई आर, और इसको समझाने के लिए या इस वृत्त की परिधि को ज्ञात करने के लिए कौन सी शिक्षण विधि प्रयोग में लाएंगे, तो पहले पहला ऑप्शन हो जाएगा विश्लेषण विधि, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा इकाई विधि, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा क्रिया विधि और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा निगमन विधि, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, निगमन विधि के द्वारा हम वृत्त की परिधि को ज्ञात करने के लिए शिक्षण की विधि का प्रयोग करेंगे। अगला क्वेश्चन हो जाएगा कि वृत्त की परिधि तथा व्यास के संबंध, ठीक है। तो देखो पिछला क्वेश्चन जो था यार उसमें वृत्त की परिधि की बात हो रही थी, मतलब नॉर्मली हमें टू पाई आर ही प्रूफ करना था, परंतु यहाँ पर हम अगले क्वेश्चन में जाते हैं सिक्सटी थ्री में, तो यहाँ क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि वृत्त की परिधि, ठीक है, वृत्त की परिधि मतलब टू पाई आर और व्यास मतलब व्यास क्या हो जाएगा डी डायगोनल, या फिर इसको हम क्या बोल सकते हैं टू आर, ठीक है, व्यास बराबर से टू आर के बीच संबंध ज्ञात करने हेतु किस विधि का प्रयोग करेंगे। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा आगमन विधि, सेकंड हो जाएगा विश्लेषण विधि, थर्ड हो जाएगा निगमन विधि और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा प्रयोगशाला विधि। तो देखो यार हम इन दोनों में रिलेशन बताएंगे तो प्रयोगशाला में जाएंगे और हम ये देखेंगे कि इनमें और इनमें आपस में क्या संबंध है, तो स्पेशली ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर।
अगला क्वेश्चन है कि अनुपस्थिति रोकी जा सकती है, ठीक है, मतलब छात्र स्कूल ना आ रहा हो तो इसकी अनुपस्थिति रोकी जा सकती है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा अभिभावकों माता पिता से संपर्क करके, सेकंड ऑप्शन है मिठाई देकर, थर्ड ऑप्शन है छात्रों को दंडित करके और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा शिक्षा के द्वारा, ठीक है। तो अनुपस्थिति रोकी जा सकती है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा राइट आंसर, अभिभावकों तथा माता पिता से संपर्क करके या बात करके। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65 हो जाएगा कि बालक किस खेल से बल एवं दूरी के संबंध में संबंध ज्ञात कर सकता है, ठीक है। तो देखो स्पेशली नोटिस करना है, बल और दूरी दोनों चीज़ों के बीच में संबंध हम किस खेल के द्वारा ज्ञात कर सकते हैं। तो देखो यार सांप सीढ़ी, सांप सीढ़ी में कहीं ना कहीं दूरी की तो बात होती है पर बल की बात नहीं होती, मतलब ये आंसर नहीं हो सकता। सेकंड ऑप्शन है नंबर टोप, ठीक है, मतलब फिरकनी जो होती है ऐसी गोल घूमती है, ठीक है, तो इससे भी हम बल का पता नहीं लगा पाएंगे, ठीक है। बच्चों की बात हो रही है वन से फिफ्थ तक की। अगला आ जाएगा गुल्ली डंडा या फिर जिसे हम गिल्ली डंडा के नाम से जाने जाते हैं। तो देखो यार इसमें बल भी लगेगा और दूरी भी रहेगी, मतलब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर कि बालक को किस खेल के द्वारा बल एवं दूरी में संबंध ज्ञात कर सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर सी ही इसका राइट आंसर होगा, गिल्ली और डंडा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66 हो जाएगा कि एनसीएफ 2005 के लक्ष्य कथन के अनुसार, ठीक है, अनुसार विद्यालय की गणित उस स्थिति में नहीं होती जहां बच्चे, ठीक है, मतलब गणित में हम विद्यालय में ऐसा ऐसी कौन सी क्रिया है जो कि गणित के सब्जेक्ट में नहीं कराते। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा सूत्रों और एल्गोरिथम को कंठस्थ करते हैं यार, तो यही इसका देखो उसने नहीं पूछा है, ठीक है, मतलब ऑप्शन नंबर पहला इसका राइट आंसर होगा कि विद्यालय में हम कभी भी गणित के लेक्चर में एल्गोरिथम और सूत्रों को कभी भी कंठस्थ नहीं कराते, जिन्हें समझाया और प्रैक्टिस कराई जाती है, इसीलिए उसने नहीं होगा पूछा, इसलिए फर्स्ट आंसर होगा इसका राइट आंसर, सूत्रों और एल्गोरिथम को कंठस्थ नहीं कराया जाता और यहाँ करने की बात हो रही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 हो जाएगा कि एक बालक अपनी अभ्यास पुस्तिका को देखने, सॉरी, एक बालक अपनी अभ्यास पुस्तिका देखने से पता चलता है, ठीक है, मतलब ऐसा कुछ है यार, एक बालक की जो अभ्यास पुस्तिका है, ठीक है, ये अभ्यास पुस्तिका जो है एक बालक की, इसे देखने से पता चलता है कि वृत्त की परिधि, ठीक है, मतलब इसमें वृत्त बना है और वृत्त की परिधि जिसको टू पाई आर का प्रयोग किया है, तो बिल्कुल सही है कि एक टीचर जो कि बालक की कॉपी को देखता है और उसमें वृत्त की परिधि की बात होती है तो उसने टू पाई आर का मतलब प्रयोग किया है, तो यहाँ तक तो सही है। तथा अर्धवृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए वह पाई आर सूत्र का प्रयोग करता है, तो ये तो गलत है यार, क्योंकि अर्धवृत्त की परिधि क्या होती है, sorry, pi r plus two r होती है, ठीक है, अर्धवृत्त की परिधि मतलब अर्धवृत्त की परिधि उसने पाई आर लिखा जो कि गलत है। तो अर्धवृत्त की परिधि ज्ञात करने के लिए छात्र द्वारा दी गई, सॉरी छात्र द्वारा की गई त्रुटि का कारण है। मतलब छात्र ने अर्धवृत्त की परिधि निकालने में क्या गलती कर दी, उसकी त्रुटि का क्या कारण है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा छात्र को योग संक्रिया का ज्ञात नहीं है। सेकंड ऑप्शन हो जाएगा छात्र को अर्धवृत्त की परिधि की अवधारणा स्पष्ट नहीं है। बिल्कुल सेकंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा कि उसे अर्धवृत्त की परिधि की सही धारणा स्पष्ट नहीं है, क्योंकि उसने जब टू पाई आर अगर वृत्त की परिधि सही निकाली है तो वो अर्धवृत्त की परिधि भी सही निकालता, मतलब sorry pi r plus two r जो कि अर्धवृत्त की परिधि होती है सही निकालता यदि उसे उसकी अवधारणा ज्ञात होती किसकी, तो अर्धवृत्त की। इसी आधार पर ऑप्शन नंबर सेकंड होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 68 की कक्षा में अध्यापक द्वारा पढ़ाए गए लाभ हानि का प्रकरण पर पढ़कर वह घर पर किसी वस्तु पर होने वाले लाभ हानि का पता लगाते हैं। मतलब बात यह है कि यार बच्चे क्या होते हैं, स्कूल में जब लाभ हानि टीचर द्वारा पढ़ा दिया जाता है तो वो घर जाकर उसी लाभ हानि का प्रयोग करते हैं। कौन? बच्चे। तो यह प्राप्त उद्देश्य है, मतलब कौन सा उद्देश्य प्राप्त किया बच्चों ने घर जाकर अपने लाभ हानि का यूज़ किया। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ज्ञान का, सेकंड हो जाएगा अवबोध का, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर ज्ञान उपयोग का और फोर्थ हो जाएगा दक्षता का। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा ज्ञान उपयोग का, मतलब जो ज्ञान स्कूल में प्राप्त किया उसका घर जाकर यूज़ करना ज्ञान उपयोग कहलाएगा। और अध्यापक ने हमें स्कूल में पढ़ाया था कि लाभ हानि कैसे ज्ञात करते हैं, क्या चीज़ें थी, और उसका घर में आके बच्चों ने यूज़ किया, इसी आधार पर ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर ज्ञान उपयोग। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि बालक गणित में सॉरी बालक गणित के जिस क्षेत्र में कमजोर है, मतलब कोई ना कोई ऐसा क्षेत्र है गणित का जिसमें बालक कमजोर है, वह कमजोरी को दूर करने के लिए दिए जाने वाला शिक्षण है, ठीक है। तो यहाँ पहला ऑप्शन हो जाएगा निदानात्मक, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा उपचारात्मक, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा मौखिक कार्य और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा लिखित कार्य, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका हो जाएगा राइट आंसर, उपचारात्मक, मतलब बच्चा एक विशेष क्षेत्र में गणित में कमजोर रहता है उसका उपचार किया जाएगा, उपचारात्मक, ठीक है। निदानात्मक वहाँ यूज करते हैं जहाँ बच्चा गलती कर रहा है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी हो जाएगा, सत्तरवा, कि भास्कराचार्य की देन है, ठीक है। भास्कराचार्य ने ये जो चार ऑप्शन है क्या क्या चीज़ें इनकी देन है, ठीक है। तो यहाँ पहला ऑप्शन हो जाएगा अंक पार्श्व का सिद्धांत, ठीक है। तो यार ये भी बिल्कुल सही है, अंक पार्श्व का सिद्धांत भास्कराचार्य ने दिया। सेकंड ऑप्शन है गोले, गोले का घनफल बराबर से गोले का क्षेत्रफल गुणित एक बटे छः व्यास, ये भी सही है। और थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अनंत पार्श्व सिद्धांत, ये भी सही है, ठीक है। और पाई का निकटतम मान, ये गलत है, मतलब हम यहाँ भास्कराचार्य की देन है तो ये तीनों के तीनों सही हैं, ठीक है। मतलब इसका ऑप्शन नंबर वन, टू और तीन तीनों के तीनों सही होंगे, ठीक है। मतलब यहाँ पर उसने वैसे ये क्वेश्चन ये पूछना था कि भास्कराचार्य की देन नहीं है, अगर ऐसा पूछते तो option number D right answer होता, परंतु उसकी देन है बोला, मतलब ये तीनों के तीनों राइट आंसर है। परंतु यहाँ थोड़ी सी क्वेश्चन में मिसप्रिंट है कि भास्कराचार्य की क्या देन नहीं है ये पूछना चाहिए था, तो ऑप्शन नंबर डी होता है इसका राइट आंसर।
क्वेश्चन नंबर 71 हो जाएगा कि छात्र को विभिन्न गणितीय आकृतियां देकर उनमें से त्रिभुजाकार आकृति आकृति अलग कराई जाती है, ठीक है। मतलब एक छात्र को विभिन्न ज्यामितीय आकृति दे दी और उसमें से त्रिभुजाकार आकृति को अलग कराई जाती है, इसका प्राप्त उद्देश्य क्या है, मतलब क्या उद्देश्य है टीचर का, ठीक है। तो पहला ऑप्शन हो जाएगा ज्ञानात्मक, सेकंड हो जाएगा अवबोधात्मक और थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अनुप्रयोगात्मक और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा कौशलात्मक। तो ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा इसका राइट आंसर अवबोधात्मक, जिसके अंतर्गत बच्चों को अलग अलग प्रकार की आकृति देकर एक विशेष आकृति को चुनने या छांटने के लिए कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं 72 की इकाई उपागम, ठीक है, यूनिट प्लान किस शिक्षाविद ने दिया था, ठीक है। इकाई उपागम किस शिक्षाविद ने दिया था, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा यहाँ एसिचन ने, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा रॉबर्ट ब्रूस ने, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा एलन ने और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा मोरिसन ने, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका राइट आंसर कि इकाई उपागम का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था, तो मोरिसन ने दिया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं 73 नंबर का कि नेत्रहीन विद्यार्थियों के लिए ब्रेल लिपि का प्रतिपादन किसने किया था, ठीक है। मतलब जो नेत्रहीन बच्चे होते हैं वो ब्रेल ब्रेल लिपि का यूज करते हैं, इसका प्रतिपादन किसने किया था, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा रॉबर्ट ब्रेल ने, सेकंड ऑप्शन है फ्रेड बेल ने, थर्ड ऑप्शन है लुइस ब्रेल ने और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा तीनों सही है। तो यार ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, लुइस ब्रेल ने नेत्रहीन बच्चों के लिए ब्रेल लिपि का प्रतिपादन किया था। अगला क्वेश्चन चौहत्तरवें नंबर का हो जाएगा कि पाठ्यवस्तु की दृष्टि से गणित की प्रकृति है, ठीक है। मतलब पाठ्यवस्तु की दृष्टि से गणित की प्रकृति किस प्रकार की है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा निष्कर्ष स्पष्ट, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा सिद्धांत व सूत्र आधारित, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा सार्वभौमिक समान और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा उपयुक्त सभी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा कि गणित की पाठ्यवस्तु निष्कर्ष स्पष्ट और सिद्धांत एवं सूत्र आधारित और सार्वभौमिक समान होती है, मतलब ठीक है, मतलब जो उसके निष्कर्ष स्पष्ट मीन्स जो भी चीज़ें कही जाती है वो हर जगह समान होती है, निष्कर्ष उसके स्पष्ट होते हैं, सिद्धांत और सूत्र पर आधारित होती है ये भी सही है, और सार्वभौमिक समान मतलब डेटा अगर समान है तो आप आपके घर में सॉल्व करो या विद्यालय में या चंद्रमा पे जाके भी सॉल्व करोगे तो भी आंसर सेम आएगा। इसी आधार पर ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 खालिस्तान पर बल देती है, ठीक है। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 किस पर बल देती है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा निम्न उपलब्धियों के लिए गणिती गणित पाठ्यचर्या अलग होगी, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा शिक्षार्थियों को तार्किक गणितीय योग्यता के लिए पहले उनकी परीक्षा होनी चाहिए, थर्ड ऑप्शन है यहाँ पर गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा गणित चयनित विद्यार्थियों को पढ़ाया जाएगा। तो यार ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा कि 2005 की जो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा थी उसके अनुसार गणित में सफलता प्रत्येक बच्चे के लिए आवश्यक है, क्योंकि ये दैनिक जीवन में आपको हमेशा काम आता है, मतलब बचपन से लेके आपके अनंत काल तक। क्वेश्चन नंबर 76 हो जाएगा कि गणित शिक्षण से अंबाला ठीक है, ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से होगा कि गणित शिक्षण में बालकों में, ठीक है, यहाँ पर ये आएगा, बालकों में तर्कपूर्ण निश्चय एवं क्रमबद्ध क्रम पद्धति से सोचने की शक्ति का विराम होता है। ठीक है, यह तथ्य गणित शिक्षण के जिस सामान्य उद्देश्य की पूर्ति करता है वह है। ठीक है, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि गणित शिक्षण से बालकों में तर्कपूर्ण निश्चय एवं क्रमबद्धता से सोचने की शक्ति का विराम होता है। ठीक है, यह तथ्य गणित शिक्षण के जिस सामान्य उद्देश्य की पूर्ति करता है यह उद्देश्य, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा चरित्र उद्देश्य, सेकंड हो जाएगा सांस्कृतिक उद्देश्य, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अनुशासनात्मक उद्देश्य और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा व्यवहारिक उद्देश्य। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा अनुशासनात्मक उद्देश्य, क्योंकि जब हम गणित पढ़ाते तो स्टेप बाय स्टेप आपको हर एक अनुशासन में रह के ही उसे सॉल्व करना होता है, अदरवाइज एक पॉइंट की भी गलती से आंसर दूसरा आ सकता है। इसीलिए अनुशासनात्मक इसका राइट आंसर होगा कि एक अनुशासन में रहते हुए गणित का एक निश्चय और क्रमबद्ध तरीके से सॉल्व किया जाता है। अगला क्वेश्चन 77 नंबर का हो जाएगा कि प्रमेय पढ़ाने हेतु सर्वश्रेष्ठ विधि है। ठीक है, अगर हम कोई थ्योरम पढ़ाना चाह रहे हैं तो उसकी सबसे सर्वश्रेष्ठ विधि कौन सी होगी? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा निगमन, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा प्रदर्शन, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा आगमन और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा विश्लेषण। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, आगमन विधि के द्वारा प्रमेय पढ़ाने की सर्वश्रेष्ठ विधि होगी। क्वेश्चन नंबर 78 हो जाएगा कि एक छात्र निम्न प्रकार से गुणन क्रिया करता है। ठीक है, मतलब एक छात्र है इस प्रकार से गुणन क्रिया करता है जैसे यहाँ दे रखा है। तो पहला तो बिल्कुल सही किया उसने, चार तिया बारह पर सेकंड, सात दूनी चौदह और सात दूनी चौदह, मतलब वो हासिल का लेना भूल चुका है यहाँ। वैसे तेरह आठ तिया चौबीस और आठ एक आठ ये भी गलत कर दिया। ठीक है, उनने मतलब यहाँ हासिल का नहीं लिया है, उसकी त्रुटि का कारण है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन हो जाएगा उसे गुणन क्रिया नहीं आती, तो यार गुणा करते तो आता है, तभी तो उसने गुणा किया है, मतलब ये तो सही है। ठीक है, परंतु उसकी त्रुटि का कारण ढूंढना है तो सेकंड आ जाएगा गुणा, गुणन क्रिया तो आती है परंतु गुणन क्रिया में हासिल का सही बोध नहीं है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर होगा कि उसे गुणन क्रिया तो आ जा रही है पर हासिल का सही से नहीं ले पा रहा है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की ज्यामिति की बाइबल कौन सी पुस्तक कहलाती है। ठीक है, जो ज्यामिति है उसकी बाइबल कौन सी पुस्तक कहलाती है? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा यूक्लिड की एलिमेंट्स, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा यहाँ भास्कराचार्य की लीलावती, थर्ड ऑप्शन हो जाएगा रेने देकार्टे के निर्देशांक ज्यामिति और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा आर्यभट्ट की आर्यभट्टियम। तो ज्यामिति की बाइबल कौन सी पुस्तक कहलाती है? तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा यूक्लिड की एलिमेंट्स। ठीक है, अगला क्वेश्चन हो जाएगा 80 नंबर का कि शिक्षा जीवन के लिए एक तैयारी मात्र है। ठीक है, जो शिक्षा जीवन के लिए एक तैयारी मात्र है यह कथन किसका है? ठीक है, यह कथन किसने कहा? तो पहला ऑप्शन हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसन, सेकंड ऑप्शन हो जाएगा किंडसन और थर्ड ऑप्शन हो जाएगा फ्रावेल और फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा यंग का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा इसका राइट आंसर कि शिक्षा जीवन के लिए एक तैयारी मात्र है, यह कथन किसका है? तो हर्बर्ट स्पेंसन का। ठीक है, तो आज के लेक्चर में इतना ही।
अगले लेक्चर में फिर मुलाकात होगी, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।